तो अभी कुछी दिन पहले मैं अपने पैर पे एक नीला निशान देख रही थी, मतलब चोट का निशान और मुझे याद ही नहीं आ रहा था कि यार यहाँ पे लगी कब? जब मैंने कुछ समय लगाया सोचने में तो मुझे रेलाइज हुआ कि ओ, उस दिन जो टेबल पे लगी थी, यह उसी का निशान है आपके साथ भी ऐसा कई बार हुआ होगा, कि आपको किसी टेबल के कोने से, किसी पत्थर से, किसी बॉल से लग गई होगी और वहाँ पर एक नीला निशान पर जाता है कभी कबार तो ऐसा भी होता है कि हम निशान देखते हैं और सोचते हैं कि यार यहां लगी कब थी हमें पता ही नहीं होता हमें अपने शेरी के कौन कौन से हिस्से में यह नीले निशान दिख रहे होते हैं जहां आम भाशा में हम इस निशान को नील पर जाना कहते हैं इंग्लिश में इसे ब्रूज कहा जाता है और ये नीला निशान हमेशा नीला ही नहीं रहता अगर आपने ध्यान दिया हो तो जब से आपको ये चोट लगती है और जब तक ये निशान मिटता है इसके अलग-अलग रंग बदलते रहते हैं कभी पीला, कभी हरा, कभी लेकिन क्यूं? तो आएए आज यही जानते हैं कि ये ब्रूज नाम की चीज क्या है और भाया ये इतने रंग क्यों बदल रहा है जब आपको अपने शरीर पे इस तरह का कोई नीला निशान दिखता है इसका मतलब ये होता है कि वहां पे मौजूद कैपिलरीज आपकी कैपिलरीज एक तरह की छोटी छोटी बहुत पतली खून से भरी ब्लड वैसल होती है जो ऑक्सिजन और निउट्रियन्स को हमारे टिशू तक पहुँचाती है तो जब ये पतली कैपिलरीज किसी वज़े से तूट जाती है तो इनकी अंदर मौजूद खून बाहर निकल ज जाता है इसका मतलब यही होता है कि भाईया उन्होंने आपके आँख के एरिया की जो कैपिलरीज है तो इसी लिए चोटके लगते ही आपको यह लाल निशान दिखाए देता है जो हून का ही होता है और खूं का यह लाल रंग खूं में मौजूद हीमोग्लोबीन की वज़ दरसल उस निकले हुए खून की सफाई और उसमें मौजूद प्रोटीन और बाकी के हिस्सों को दुबारा इस्तिमाल करने के लिए हमारे वाइड ब्लड सेल्स और कुछ एंजाइम्स वहां पर काम करना शुरू कर देते हैं तो जब यह वाइड ब्लड सेल्स और यह एंजाइम्स उस जगह पे अपना काम कर रहे होते हैं तो जो भी केमिकल रियाक्शन होती है और उनकी वज़े से जो प्रोड़क्ट बनते हैं उन्हीं के ही अलग-अलग रंग हमें दिखाई देते हैं आपके ब्रूज के रंग को देखकर यह बताया जा सकता है कि आपकी चोट कितनी पुरानी है चोट लगने के एक से दो दिन में आपका ये लार रंग का ब्रूज नीले और परपल रंग में बदल जाता है फिर 5-6 दिन बाद यह हरा सा दिखाई देने लगता है आखिर में 8 आपनो दिन बाद ये पीला या ब्राउन हो जाता है और इस प्रोसेस की ये आखरी स्टेज होती है और आखिर में पीला और ब्राउन होने के बाद ये कुछ ही दिनों में एकदम साफ हो जाता है तो आज की चोटी सी वीडियो और ये चोटा सा सवाल हमें ये बताता है कि ये जो हमें छोटी सी लगती है, एक निशान की तरह दिखाई देती है, हमारी तवचा के नीचे होने वाले कादमामों का बहुत बड़ा सबूत है और मज़े सबसे जादा मज़ेदार बात ये लगी, कि जो खून इन कैपिलरी से लीक हो जाता है, एक तरह से वेस्ट हो जाता है, उसको भी हमारा शरीर दुबारा यूज़ कर लेता है तो अगर आपके दिमाग में भी ऐसे ही छोटे बड़े सवाल घूमते रहते हैं, तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन भर दीजिए आप अपने सवालों से, अपनी एडवाइस से और अगर आप आप जाना ही चाहते हैं, तो सब्सक्राइब, लाइक और कॉमेंट करना पड़ेगा